आरक्षन बढ़ाओ आरक्षन बचाओ संगर समीती के बेनर तले भारत बंद का अहवान किया गया था जिसमें आप देख सकते हैं कटिहार सही चौक पर भी कई घंटों से जाम है और इस जाम के कारण कई लोगों को आवा गवन में काफी दिक्कत होती है बता दू कि सुप्रीम कोट द्वारा आरक्षन बिरोधी फैसले को लेकर भारत बंद का असर था जिसमें कटिहार में भी असर देखा गया जहां आरक्षन समर्थकों ने कटिहार सही चौक को जाम कर आवा गवन बाधित कर दिया है आरक्षन बढ़ाओ समिधान बचाव अभियान के तहत कई संगट्नों द्वारा भारत बंद का कटिहार में भी मिला जुला असर देखने को मिला है माननिय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक अगस 2024 को उनका फैसला आता है कि SCST में वरगी करन और किर्मी लॉयर जो है लाया जाए तो यह कहीं से भी उचित नहीं है आज हमारा समाज 100% में लगबग 6% जो है परसासनिक पतादिकारी में है कुछ कहीं नहीं कहीं पतादिकारी बने वे मात्र 100 में 7% और इतना जल्दी वरगी करना और किर्मी लॉयर करना आरक्षन में यह कहीं से भी जो है यह सही नहीं है हमारा मांग आज परदासन हम लोग इसलिए कर रहे हैं कि आरक्षन को नम्मी सुची में डाला जाए हमारा आरक्षन को नम्मी सुची में डाला जाए जैसे हमारा आरक्षन नम्मी सुची में जाएगा आदालत कहीं की भी हो उस पे पूर्ण विचार या फिर विचार छेर छार आरक्षन से नहीं हो सकता नहीं कर पाएगे इसलिए हम लोग का पूरा जो है समर्थन है इस सिचका की नम्मी सुची में अरक्षन को डाला जाए तो सम्भीधान हमें अधिकार दिया और सुप्रिंग कोट के दोरा मन्य सरवोच न्याले के दोरा साजिस के तहद हम सभी भाईयों को लराने का कोशिश किया गया तुक्रेब बढ़गी करन करकर और हम लोग बरदास नहीं करेंगे हम बाबा साथ अंबेद करका संतान है हम अपने अधिकार के लिए लेना जानते हैं छिनना भी जानते हैं कि तुम्हारा क्या है तुम्हें तो बस मुस्तखबिल बनाना है लेकिन हमें हमारे समाज को भी काबिल बनाना है यह जो आज भारत बंद है कुछ लोग कह रहा है कि लेटरल इंट्री सबसे पहला पाक तो यह है कि जिस तरह से इस समाज में मोदी जी लेटरल इंट्री वाल कि अपने लोगों को सची वाले भेजा जारा लेकिन हम लोगों को सीफ सोचाले दिया जारा हम लोगों का सिर्फ यह कहना कि आप आरक्षन में जो आरक्षन देरे उसको बंद करिए पूरी तरह से और जिस तरह से लेटर लिंटी के थुरू आप SP और DM बनाने का काम करें इसको पूरी तरह से बंद करिए नहीं तो आज जो भारत बंद हुआ है यह सिर्फ एक दिन के लिए भारत बंद है अगर इसको पूरी तरह से बंद नहीं क्या गया तो हम लोग विशाल रूप चांदोलन करेंगे और देश भड़ में पूरा देश भड़ को आने वाले महनों तक आज बंद करने का काम करेंगे जब तक आपका यह कानून वापस नहीं होगा नेश्यद हम लोग राष्टी जनता दल परिवार इस बंदी के समर्थन में हैं और हम लोग जद तक नरेनमोधी की सरकार आरक्षन में जो जी सतरह से चोट करने का काम दलीतों सोसीतों को वंची सब्सक्राइब करने जो दिया है संबिधान में वह संबिधान का पन्ना फाड़ पाड़ पाड़ कर संबिधान में आरक्षन को खतम करने का काम कर रहे हैं इसी को लेकर आज कटिहार में चक्का जाम है और पूरे देश में जाम है राष्ट्य जनता दल इसका पुलजोर समर्थन करती है इसी को लेकर आज हम लोगोने कटिहार को बंद करने का काम है जब परकास वड़ाद नाइम से नहीं उचका बिहार